हेलो एनव वर्म वेल कमटि टूसाला फांडेशन तो यार आजके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो यार इन दोनों वोड में क्या difference है, student को किस वोड में जाना चाहिए, किस वोड में इसको क्या facility मिलेंगी, किस टाइप की education है, तो यार as a teacher में तुमको बताना चाहूंगा, जो मेरा experience है students के साथ, वो सारे points में तुमारे साथ share करना चाहूंगा, तो यार इस वीडियो को तु तो यार अगर मैं तुमको अपने experience बताऊं, जो student के साथ मैं ने देखा, तो वो में तुमको share करना चाहूंगा, जो सलसे पहले हम बात करते हैं, कुछ parameter के basis पर, जो यार हम first parameter ले ले लेते है, theory versus practical, देखो अगर तुमको मालों में किया, किसी वी exam के लिए theory भी important और practical भी important है देखो अगर हम आज की date में बात करें, तो देखो आज की date में तो CVSC board है, उसमे यार theory पर थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया रहा है, बट यार practical पर तुम ध्यान नहीं दिया रहा है, बट लिशे का तुम ICSC board की बात करते हो, तो यार practical पर थोड़ा अच्छे से focus किया जा रहा बट CVSC के comparison में, ICSC तो अच्छा दिया रहा है, दोगर उसी प्रकासि जिस तरीके से जो state का word होता है, उसमें क्या होता है कि यार तो लोकल language में study होता है, बट या CVSC में कहीं न कहीं, तुमारे state level board से तुमारे अपग्रेट में प्राया जाता है, तो सिम उसी तरीके से यार CVSC से थोगा अच्छा क्या है, तुमारा ICSC तुमको मिल जाएगा, अब नेक्स में हम बात करते हैं about the communication skill, देखो यार अगर तुम state board में होते हैं, तो देखो यार तुम क्या local language में सीख रहे होते हैं, बट तुम जो CVSC में आते हो, तो तुम क्या करते हैं, तुम क्या अगर तु होती हैं, वो स्कूल में सोड़ी क्या जादक रहे जाती हैं, और जितनी ज़्यादा activities होंगी, उतना ही ज़्यादा बच्चे क्या है, उस चीज को क्या perform करेंगे, और अच्छे चीजों क्या सीखेंगे, तो मैं तुम से यह कहूँगा, तुमारे जो skills हैं, वो ICSC ज्यादा अ कई बच्चे यह कहते हैं, तो मैं तुम से इतना ही कहूँगा कि यार, CVSC का जो syllabus है, लेंदी बहुत जादा नहीं है, यह अपने दिमाग से निकाल दो, यह बहुत जादा लेंदी नहीं है, और यह चीज जहां से अपने मांड में बसा लो, कि यार इसका जो syllabus होता है, वो moderate level होता है, उसी तरीके से यार, इनका जो level होता है, उनमें थोड़ा के लिए minor difference होता है, और कुछ भी ज्यादा नहीं है, अब यार, में चीज यह आती है, कि यह थोड़े थोड़े difference होते हैं, वो एक बड़ा difference create कर देते हैं, तो यार, इसलिए मैं तुम से यह कहूँगा कि य है, जैसे तुमारा physics है, तुमारा chemistry है, तुमारा biology है, यार, इनकी separate books हैं तुमारी, और separate इनका क्या paper होता है, तो यार, तुमको क्या यहाँ पर अच्छी से पढ़ना पड़ेगा, और पिलस यहाँ पर जो slabs, physics, chemistry, biology में, यह तुमारा क्या है, जो slabs, तुमको 12th level में पढ़ करके देती है, तो यार, जब तुम अपने preparation में आओगे, for the IIT, for the NET, या for the NDA, तो यार, यह चीज़े तुमको क्या है, पहले से जब आती होंगी, तो तुमारा जो skill है, वो already develop हो चुका होगा, तो यार, तुम क्या है, easily, क्या है, यहाँ पर marks score कर पाऊगे, तो यार, यह च subject पर बहुत अच्छे से deep तक focus किया है, और उस बज़े से जो student के concept होते हैं, वो अच्छे से के लिए हो जाते है, अगर यार, तुम एक NILAC type के student हो, तुम चाहते हो, यार, कम पढ़ना पड़े, ऐसी काम चल जाए, तो तुम इस word को बिल्कुल तरीकी से avoid कर दो, अगर तुम NILAC type के student हो, तुम सोचते हो, यार, कम पढ़के काम चल जाए, तो यार, ICSD में मत जाना, अगर तुम sincere student हो, तुम चाहते हो, कि मैं अपने life में कुछ growth पाना चाहता हूँ, तो या definitely तुम क्या ICSD Board को prefer करना, तो यह चीज़ तुम को ध्यान रखनी है, अब देखको इसके सब्सक्राइब के जादा अपियर होते हैं हर साल, तो यार, यह चीज़ तुम को ध्यान रखनी है, अब देखो, जब तुम अपने preparation में आ रहे हैं, यह mind में बसा लो, कि स्लेबस बहुत ज़रा टफ नहीं है, नॉर्मल है, कोई बहुत दिक्कत नहीं होने वाली है, बट सब्सक्राइब करते हैं, फ्यूचर एक्जाम, यह कहते हैं कि सर मुझको जो है, आईटी का देना है, नीट का देना है, या मुझे एरफोर्स पर जाना है, या मालो कुछी भी आँगे चलके और दूसर कम्रेटर एक्जाम देना है, तो यार, उसके पॉइंट आपी से कौन तुम देखो, क्लास 10 के स्टेंडर में हो, अब देखो 10 में तुमारा एक CVSC है और एक तुमारा ICSC है, अब यार, तुमको ICSC में जो electricity पढ़ाया जा रहा है, और याब वही electricity तुमको किए CVSC में पढ़ाया जा रहा है, लेकिए दोनों में difference है, दोनों की electricity में difference है, डिफरेंस क्या है जब तुम CVSC में आओगे तो या नॉर्मल चीज़े कराई जाएंगी तुम्हारे नॉर्मल वे में होगा बच्चत तुम ICSC में होते हैं कुछ चीजी FC भी है जो तुम्हारे 11-12 के हैं और जब तुम तुम या और तुम पहले ही पढ़ चुके होगे तुम चीजों को आँगे CVSC भालों से सीख रहे होगे जो तुम से एक step आँगे होते हैं तुम कहीं नगे ही निकल जाओगे तो यहीं डिफरेंस होता है या थोड़ी थोड़ी चीजों में क्या तो यार उनका रीजन यह होता है कि जो CVSC के बच्चे वो जादा है इस टेट बोड की बच्चे जादा है बट यार आईशेसी के बच्चे कम है तो उस बोड पर जादा फोकाश ही नहीं करते हैं और उस चक्कर में क्या आईशेसी टाफ होता है तो यार उसको नहीं पढ़ाते है लिजन होता है यार एक्ट्वल में क्या है देखो बच्चे जब कम मिलते हैं जब बच्चे कम मिलते हैं यह तुमको नहीं मिलते तो कई बार क्या होती है अगर आज आज की डेट में यह काफी ज़्यादा इजी है और तुम यार आइसी एसी के लिए पढ़ रही हो तो यार तुमको क्या है आसे तुम पढ़ सकते हो अध्य चीज तुमको और बताना चाहूंगा जब तुम बात करते हो computer subject की देखो computer में क्या है अगर तुम CBSC में हो तो यार तुमको ICSC में हो तो यार तुमको पढ़ना पढ़ाएगा ना फिर तो ऐसे तो कम चल नहीं जाएगा लेकिं सेवियसी में पैटर नहीं है काफी जी है तो यार फिर कम्प्यूटर में महर करना पड़ेगा तो यार 910 के कम्प्यूटर में तुमको अच्छा खांसा दम मिलेगा लेकिन यार यह भी कही रहें कि आज की जो डिमांड है वो हो आते नहीं हो नειě हो तो यार कमालम होगした तुमको पानी पर तरस तुम को कुछ आठके करना होगा अंधर वा समझना से किया और किस जगह करना है तो यार किस जगह करना है तो यार विखरफे जब प्र। तुम एक उय। आपने को यह स्फ़िए नहीं सेख तब तक याइव वह अब आगे निकलपाऊगी तुम यह खथ सोच के देखो याद्सुन थे दो यहीं चीज हट जग है तो इसलिए यार मेरे पॉइंट विविव से तुमको यहीं सेर करना चाहूंगा कि अगर तुम्हारे पास ऑप्षन है अबाउट दश्रीए और तुम्हें चूज करना चाहिए वो वो वोट तुम्हा लिए काफी ज़्यादा बैटर रहेगा और एक च इस़ी वोट बाके बाएलोजी में सफर करते हैं फिर तीसा सब्जेक तुम्हारा होता है यार कंप्यूटर की सब लेवल पर नहीं कर पाऊगे और जब तुम 10 में नहीं कर पाऊगे तुमकe क्या अच्छा करोगे तो इस लिए इस चीज को सीखना होगा, तुमको अच्छी से पढ़ना होगा, और देखो, कंप्यूटर में चीज जरूर ध्यान रग नगी है, तुम रट्टा ना मारा, तुम अपि तुम दिक्कत में आ जाओगे, सिर्फ रट्टा नहीं मारना है, रट्टा मारने का मतलब है कि या तुम क कहिने के पीछ रहा जाओगे तुमको या जब तक ये चीज़े आती नहीं होंगी तब तो तुम ग्रोथ अच्छा नहीं पाप सब्सक्राइब और तो यार ऑवराल चीज़े में तुमको समझाया कोई भी तुम्हाद डावट और कुछी चीज तुमको समझ में नहीं आती है नीजे कमेंट टॉक से कमेंट करें पूछ सकते हो and thanks for watching this video